कि हुआ है Ha ignored सिफ नुज मार्केज 24 पर खबर कामकी नमस्कार दोस्तों नुज वारि किस ट्वंटीफोर अब सभी का फिरसे स्वागत है रोजाने की तरीक आपको बताएंगे लोहावजार की जानकारी लूहावजार में मंडी गोंग क कड्र एमेस इंगटके भाव इसक्रेब के भाव की जानकारी काश्टाइन के भाव HRC CRC कॉयल और साथ ही साथ मार्केट के सभाभा लोमें बाव बजारो में घरेली बार्ती वजारो में यहां पर जो में गणार में घट के logos धिरो में अगर सब्सक्रेब आ तो बजारों में बहुत ज़्यादा निचले लेविल पर बिक्वाल भी नहीं आ रहा है इसलिए बहुत ज़्यादा आप यहां से बिक्वाली के असार फिलाल नहीं है लेकिन बजारों में जो तेजी आनी है उसके लिए आप लोगों को फिलाल के लिए 10 से 15 दिन का आगे आने वाले समय बजारों में बेट करके चलना पड़ेगा क्योंकि मार्केड में महुल के हिसाब से बजारों का ट्रिंड रोजाना चेंज होता रहता है इसी के तैट MS इंगट का बहु एकल 46,500 रुपे रहा में 400 रुपे की गिरावट के साथ बजार बंद हुआ MS स्केप का बहु 35,000 रुपे रहा MS इंगे टोल्ड स्केप का कनवर्जन डिट 11,500 रुपे बना हुआ है काश्टाइन की स्थिती में कोई विशेश परतन नहीं आया मंडी गोईन का टोका का बहु 41,000 रुपे रहा इंपोर्टेट का बहु इंपोर्टेट टोका का बहु का बहु का बहु 42,000 रुपे रहा HRC CRC कोयल में स्थिती लुधियाना की अगर बात करी जा है HRC कोयल का बहु 56,000 रुपे रहा HRC कोयल की अगर बात कर लेते हैं तो 65,000 रुपे पर काम का जुआ गाजियाबाद HRC कोयल का बहु 53,000 रुपे रहा कोलकाता है HRC सीट का बहु 42,000 रुपे देखा गया HRC CRC कोयल के भाव भी अच्छे लेविल पर बने हुए आने वाले समय में जिस साबसे ग्लोबल काउज अमेरिका में रिसेशन के डर धीरे-धीरे खतम होते हैं होने की समभावन नजर आ रही है तो आगे आने वाले समय बजारों में एक अच्छी ग्लोबली डिमांड अगर निकलेगी तो उसका इंपक्ट आप बजारों में देखेंगे और बजारों में अगर 15-20 दिन के आप लोग होल्डिंग करके चल सकते हैं तो बजारों में आप आने वाले समय बजारों में आपको एक अच्छी रिकवरी दिखाई देके चल सकती है चलिए अब जानेंगे रायपूर HB वायर की कहस्तिती है, रायपूर HB वायर का भाऊ 50,900 रुपे, जी ऐी वायर का भाऊ 56,500 रुपे, रायमेस पाइप की अगर बात करें, गोविंगर पाइप का भाऊ 69,900 रुपे, रायपूर पाइप का भाऊ 69,000 रुपे देखा गया, सबी टीम्टी के बाव भी आप देखके चल सकते हैं बजारों में 300-600 रुपए पती टन की गिरावट दर्ज करीगी जो इंगट में गिरावट आती है उसका रिफ्लेक्शन दूसरे बजारों में आपको टीम्टी के बजारों में देखने क्लिए मिलता है और टीम्टी के अच्छा सपोर्ट का लेवी 46,000 रुपए का ही लेकिन 45,800 रुपए का आप एक सपोर्ट मानके आप निचल इसतर पर खईदारी करके चल सकते हैं लेकिन उपरी इसतर पर अपने अपना माल जरूवत के एसाब से खईदारी करेंगे तो बढ़िया रहेगा रहेगा 45,000 से 47,500 रुपए से 35,000 रुपए तक बजारों में आप भाव देखके चल सकते हैं तो इसी तरीके से बजारों में अगर इसी तरीके की जानकारी आप लोग रोजाना जानना चाहते हैं चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल नोटिक्रेशन को जब दमाएं फिर मु